तो चलिए बिना वक्त गवाए हुए शुरू करते है आज के नए दे की नए निउस के साथ में आज का नया शेशन और आज ना चाहते हुए भी अपनी पढ़ाई को क्या करते हैं चलिए तो सबसे पहले हैलाइट क्या है हमारी फर्स हैलाइट है तो उत्तराखन के जंगलों में आग लगी है और 72 घंटों से पिछली ये आग लगी हुई है इसके लिए वहाँ की जो गवर्मेंट है उसको आर्मी की हेल्प लेनी पढ़ रही है एएर फोर्स की हेल्प लेनी पढ़ रही है इतने बड़े लेवल पे ये आग लगी है तो दे लेजन के फोरेस्ट में भी आग हमेशा लगती रहती है गर्मी इतने जादा हो रही है इस वज़े से होती है कई बारी कुछ लोग होते हैं जो और इरिस्पॉंसिबिलिटी दिखाते हुए कहीं पर आग की छोटी सी भी चिंगारी फेक देते हैं तो वहाँ पे आग लग ज देखेंगे अपने जोग्रफी के पर्सपेक्टिव से क्योंकि वह तरीके के कुश्चन होते हैं जैसे जोग्रफी में आपसे पूछा जाएगा तो लेंड वगेरा पूछ लिये जाती है कोई आपके लेक सो गई उसके बारे में पूछ लिया जाता है और कैसे पूछा जात तो अच्छे से उसको हम देखेंगे उसके बाद हमारी अगली न्यूस क्या है इंडिया सेट टू साइन ट्रेड दील विथ ओमान तो एक्सपार्ड इस वेस्ट एशिया टाइस तो देखिए ओमान जो है वो वेस्ट अशियन कंट्रीज में आता है चाहे वो गल्फ कंट्री में आता है और गल्फ कंट्री बहुत इंपोर्टेंट है हमारे लिए हम उसको आगे देखेंगे क्यों इंपोर्टेंट है अच्छा आर्टिकल है अभी ये डील हुई नहीं है होने वाली है लेकिन अभी ये न्यूस चपी है तो हम उसको डिसकस कर लेंगे साथ के साथ अभी एक अर्थ का छोटा सा पार्ट कोई रॉक है जो चटान है उसको डिसकवर किया गया है और वो बहुत अलगभग 3.5 मिलियन एर्स पुराना है और साथ के साथ में उसमें मेगनेटिक फिल्ड की बात की गई है और उस रॉक को रिसर्च करके ऐसा पता लगा है कि बहु नहीं मेगनेटिक फोर्स अर्थ के सराउंड में काम करते थे तो इस रॉक के रिसर्च से ये बात सामने आई है तो देख लेंगे छोटी सी न्यूज है उसको और इन्वार्मेंट के लिहास से या जोग्रॉफी के लिहास से टॉपिक इस तरीके के हमारे लिए इंपॉर्ट इंशोरेंस पॉलिसी से रिलेटेड उसमें क्या चीजें मेंशन की गई है और वो किस तरीके से बेनिफिट करेगी हमारे सीनियर सिटिजन को इसको हम देखेंगे अब ये टॉपिक क्यों पढ़ रहे हम क्योंकि जी एस पेपर टू में ही जो आपका सोशल जिस्टिस वाला है वहाँ पर ये टॉपिक आपको पूछा जा सकता है क्योंकि सीनियर सिटिजन भी हमारे लिए बहुत ही इंपोर्टेंट रोल रखते हैं वो बोलते हैं कि जिस समाज में बुजर्ग होते हैं उनका अनुभव हमारे लिए बहुत काम करता है और उनको हमेशा अपने पास सं एशिया तो ये एक छोटा न्यूज एडिटोरियल है एसिया के रिस्पेक्ट में बात करता है कि जो एक्स्ट्रीम क्लाइमिट चेंजिस हो रहे हैं वो एसिया को पर्टिकुलर्ली एशिया को कैसे एफक्ट कर रहे हैं तो इसमें बहुत सारे डाटा दिये गए हैं हम देख लेंगे साथ के साथ ऐशिया पिर क्यों इतना जादा ये क्लाइमिट का एफक्ट हो रहा है उसके बारे में देखेंगे तो ये जो न्यूज रहेगी इस प्रकार रहेगी उसके बाद हमारी अगली heading क्या रहेगी अगला highlight है chemist group resist centers move to sell drug without license अभी क्या किया है government ने कुछ OTC दवाईयां होती है OTC दवाईयां होती है over the counter OTC over the counter means क्या होता है यह इस तरीके की दवाईयां होती है जिनको बीना doctor के prescription के आप ले सकते हैं like paracetamol, aspirin, disprin वगेरा जो सरदर्द की दवाईयां, बुखार की दवाईयां वो क्या होती है, बिना doctor के prescription के आप generally medical store पे जाते हैं और आप वो दवाईयां मांगते हैं आपको बेज जाते हैं तो इस तरीके की दवाईयों को कहते हैं OTC अब इस OTC दवाईयों से related government ने एक regulation लाया था कि government को इस तरीके से नहीं करना चाहिए अब ये पूरा topic जो है, वो GS paper 3 में health से related है, तो हम इसको देखेंगे कि क्यों concern raise कर रहे हैं, जो भी अलग-अलग health से related sectors हैं, organizations है, ठीक है उसके बाद हमारी अगली news क्या है Center releases disaster relief fund for करनाठका and Tamil Nadu ये news हमने almost एक महीने पहले discuss की थी, जब election time में अपास में आता है, तो अलग-अलग states क्या करते हैं, center के खिलाफ में अपने concern, अपने-अपने issues raise करते हैं, तो उस time में हमने देखा था कि Kerala, Tamil Nadu, करनाठक, इन अलग-अलग राज्यों ने government के खिलाफ Supreme Court में अपनी याची का डाली थी, जिसमें उन्होंने बोला था कि government, जो है, central government जो है, उनको fund provide नहीं कर रही है और वो fund उनके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि disaster की वज़े से flood आया हुआ है, या कोई भी cyclone आया है, जिसकी वज़े से उनका infrastructure चीजे बहुत जादा छती हुई है, तो अभी फिलहाल government ने क्या किया है, central government ने fund release किया है, अब चुकि election आ रहे हैं, वहाँ पर भी election होई रहे होंगे, बहुत सारे चड़नों में मदान चल रहा है तो कहीं न कहीं, central government को भी मालूम है कि अगर वो इस तरीके से fund को रोक कर रख देगी, तो वहाँ की state government जो है, अपने local जो जनता है, उसको इसी तरीके से बरगलाने की कोशिश करेगी, कि भाई देखो center जो है, वो तो पैसा ही नहीं देता, तो बहुत खास नहीं होंगे तब, तो ये जो news है, ये जो editorial है, वो क्या है, केरला से related है, particularly केरला में एक scheme चलती है, एक तरीके से एक revolution चलता है, जहां पर west को क्या किया जाता है, door to door west collect किया जाता है, और फिर उसको कुछ resources में change किया जाता है, ठीक है, तो देख लेंगे, अब इस तरीके के question को आप एक तो, gs paper 3 में जो environment से related topic आता है, वहाँ पर आप quote कर सकते हैं, और इस तरीके के के केरला के example को आप क्या कर सकते हैं, अपने answer में quote करके बता सकते हैं, कि इस तरीके के initiative यहां यहां पर चल रहे हैं, तो बहुत कुछ important आज के articles हैं, संडे हैं, लेकिन articles आज अच्छे ठीक ठाक news आई हुई है, तो हम उसको देखेंगे, तो चलिए बिना वक्त गवाए हुए, यह तो highlights देख ली, अब देख लेते हैं, आज के important topics को पहला topic सबसे पहले जैसे कि हमने बताया, क्या है over 140 hectare of forest land, guted in उत्राखंड, क्या हुआ है, अभी वहाँ पर जंगल में आग लगी है, बहुत जादा बड़े level पर यह आग लगी है, और लगबग 72 घंटों से यह आग चल रही है, अभी भी बुझ नहीं रही है इसको बुझाने के लिए, आर्मी की help ली जा रही है, उत्तराखंड की government के द्वारा, और उत्तराखंड की government में, आर्मी के साथ साथ में, कुछ वहाँ पर measures लिए हैं इस हाँ को बुझाने के लिए, जिसमें एक area जो है, वो बहुत जादा news में आया है कौन सा भीमताल रेक, तो भीमताल लेक जो है, वो बहुत जादा इसकी वज़े से news में आ गया है, अब हम इसको discuss क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमारे geography में इसी तरीके से location से ही question बनता है, ठीक है न, तो भीमताल जील या भीमताल लेक के बारे में यहाँ पर हमें पता होना चाहिए, कहाँ पर है यह उत्तरा खंड में है, और यह चर्चर में आया है, क्योंकि अभी जो जंगल की आग लगी हुई है, उत्तरा खंड है यह UK, ब्रिटेन मत समझ लिजेगा तो भीमताल जो उत्तरा खंड में है वहाँ की पानी का, उस जील की पानी का यूस करके इस जंगल की आग को बुझाने के लिए, वहाँ की जो स्टेट गॉर्मेंट है, वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है उन्होंने ऐसा ओर्डर दिया है तो इस वज़े से देखी, कभी भी कोई चीज इस तरीके की होती है, जो जोग्रॉफी से रिलेटेड होती है, जंगल की आग है ग्लोबल वर्मिंग से कनेक्ट होती है ये सीधे सीधे जीएस पेपर 3 में इन्वार्मेंट वाले टॉपिक से रिलेट करता है और प्रिलिम्स पास में आ रहा है प्रिलिम्स में इन्वार्मेंट का बहुत बड़ा वेटेज है और वहाँ पर question इसी तरीके से बनते हैं location से question बनते हैं और locations UPSC ऐसे तो नहीं है कि कहीं से भी उठाके अपने मन से सपने में आया और उनने उठाके दे दिया ऐसा तो होता नहीं है जो भी time time पे चीजे न्यूज में रहती हैं जो locations न्यूज में रहती हैं वहाँ से question उठाते हैं और फिर उसको एक्जाम में पूछा जाता है तो अभी फिलहाल इस forest fire की वज़े से इस जंगल की आग की वज़े से क्या हो गया है भीम ताल लेक जो है वो न्यूज में आया हुआ है ठीक है और ये पूरी आग लगी कहाँ पर है तो उत्तरा खंड का जो नैनी ताल डिस्ट्रिक है नैनी ताल सिटी है वहाँ पर ये पूरी आग लगी हुई है नैनी ताल से लगबग 10 किलोमेटर की दूरी पर जो एरिया ह वहाँ पर ये आग लगी हुई है तो ध्यान में रखिएगा एक भीमताल जील के बारे में भीमताल जील आप हो सकता है कहीं आपको पेपर में ऑप्शन में मिल जाए कहां पर है ये उत्तरा खंड में है ठीक है अब चलते हैं हमारे अगले बहुत इंपॉर्टन टॉपिक की त प्रकॉंस इंडिया और ऋमान के बीच में एक टायाप हो रहा है किसको ले करके बिजनेस को ले वाडिजी को ले करके तो थी it economy से related ये टायाप होने वाला है अभी इंडिया और उमान के बीच में तो फिलहाल हूँ तो नहीं ये लेकिन ूस शपी है और इसमें बात की गई है कि ये जो tie up होने वाला है वो इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा importance रखता है क्यों importance रखता है क्योंकि जो उमान है वो GCC में आता है GCC मिन्स क्या होता है Gulf Corporation Council Gulf Corporation Council में बहुत सारे member countries हैं लगभग आठ जो है 7-8 जो है वो member countries है और ये member countries जो है वो क्या काम करती है ये जो सेयुकत अरब अमिराथ हो गया UAE हो गया Qatar हो गया साओधी हो गया ये सारे जो है वो इस Gulf Corporation जो Council है GCC है उसमें आते हैं और ये अगर हम मान लिजी ओमान के साथ में संबन्ध स्थापित करते हैं अगर एक उस group में से किसी एक देश के साथ भी हमारे अच्छे संबन्ध होते हैं तो हमें फिर उस group का access मिल जाता है वो ऐसे ही जैसे होता है न कि हमारे एक peer group होता है जिसमें 4-5 लोग होते हैं उसमें से किसी एक friend के साथ में मान लिजी आप outsider है और उसमें से किसी एक के साथ में आपके अच्छ relation है वो आपका friend बन गया तो बाकी 5 के साथ वैसे ही दोस्ती हो जाती है तो बिल्कुल उसी तरीके से है कि India और Oman के खुद के tie-up तो है खुद जो वाड़ी जिसे related tie होने वाली है उसके benefits तो अपने आप में है ही लेकिन इसके साथ साथ GCC में access मिलना भी इंडिया के लिए बहुत important है तो इंडिया और Oman से related ये जो news आई हुई है अभी क्या होगा ये आगे चलके क्या क्या benefits मिलेंगी इंडिया को क्या benefit मिलेगा Oman को ये तो अभी पता नहीं है क्योंकि ये tie होने वाली है लेकिन इंडिया और Oman के हमारे लिए क्या importance है इसको हमारे लिए जानना जरूरी है और ये आपको कही ना कहीं जब आप answer writing करते हैं वहाँ पर data और fact डालते समय में ये सारी चीज़ों का जरूरत पड़ती है तो सबसे पहले हम factual data के माध्यम से देख लेते हैं कि इंडिया और Oman के फिलहाल में क्या relation है तो अभी जो वित्तवर्श 2021-22 गुजरा है उसमें क्या हुआ ओमान भारत का 34वा सबसे बड़ा निर्यात बाजार रहा यहने की निर्यात बाजार कहने का मतलब है कि सबसे ज़ादा इंडिया से export हुआ कितने नंबर पे 34 नंबर पे Oman वो country है जहाँ पर इंडिया का सबसे ज़ादा export होता है तो इंडियान export के मामले में देखा जाए तो इंडिया के लिए Oman की बहुत ज़ादा क्या है importance है क्योंकि हम export करते हैं तो हमें कहीं न कहीं फायदा होता है और जो Oman है वो बहुत ज़ादा अभी developed नहीं है तो वो बहुत ज़ादा depend करता है other countries पे export के मामले में या import के मामले में तो हम क्या है जनरली हम चाइना के साथ trade में हम क्या है deficit में है घाटे में है क्यों क्योंकि हम वहाँ पे import ज़ादा करते हैं export कम करते हैं याने कि हम चाइना से आयात ज़ादा करते हैं निर्यात कम करते हैं इस वज़े से क्या है हम वहाँ पर व्यापार घाटा trade deficit का सामना करते हैं लेकिन इन तरीके की जो countries होती है ओमान हो गया या फिर other Gulf countries हो गई कोई छोटी अन्य countries हो गई वहाँ पे हम export ज़ादा करते हैं तो इन countries के साथ हमेशा हमेरा हमारा क्या होता है trade surplus होता है ठीक है ये बाद ध्यान में रखिएगा उसके बाद और fact क्या है 2021-22 का ही data है कि ओमान में भारत का आयात कितना है 6.8 billion अमेरिकी डॉलर तो 6.8 billion अमेरिकी डॉलर का लगभग ओमान के साथ भारत का व्यापार है देखिए मैंने पहले ही बताया कि ओमान के साथ बहुत ज़ादा बड़े लेवल पे व्यापार नहीं है हमारा अगर हम पैसे के form में देखें उस चीज़ को तो बहुत ज़ादा बड़े लेवल पे हम व्यापार नहीं करते हैं ओमान के साथ में लेकिन फिर भी क्या है हमारे लिए importance ओमान की ज़ादा है क्योंकि वो गल्फ countries में आता है तो यह जो हार्मोज स्ट्रेट है यह बहुत ज़ादा ही importance रखता है सभी के लिए चाहे वो इंडिया हो चाहे वो यह गल्फ countries हो यहाँ पर आपको इरान मिल जाएगा मैप आपको बिल्कुर रटा होना चाहिए रटा होता है जब मैप तो आप क्या करते हैं अपने answer writing में भी उस चीज़ को लिखते हैं और इससे बहुत value addition मिलता है आपको अच्छे marks जरूर मिलते है ठीक है तो यह जो पूरा area है यहाँ पर state of harmony है और यह क्या करता है access देता है world को क्या करने के लिए oil का business करने के लिए या oil transport करने के लिए तो oil transportation की दृष्टी से ओमान का साथ के साथ state of harmony का not only इंडिया पूरे world के लिए बहुत ज़्यादा importance है इस वज़े से हम ओमान के साथ में अपने संबंदों को ठीक रखने की कोशिश कर रहे हैं ठीक है तो यह पूरी news हुई अब और देख लेते हैं fact क्या है कि ओमान भारत क 24 वा सबसे बड़ा आयात श्रोत है ठीक है तो भारत जो है वो आयात भी करता है ऐसा नहीं कि ओमान को सिर्फ export ही हम करते हैं import भी करते हैं और ओमान जो है वो भारत का 24 वा सबसे बड़ा आयात श्रोत है मतलब 24 नंबर पे हम आयात करते हैं और 34 नंबर पे ओमान आता है जब भारत से export की बात आती है तो इसमें confusion नहीं होना चाहिए इस तरीके के points आपको exam में देखने को मिल सकते हैं ठीक है 2021-2022 में क्या हुआ है 9.9 billion American dollar के कुल व्यापार के साथ उमान भारत का 31 सबसे बड़ा व्यापारिक क्या है साजेदार है या भागीदार है तो ये सारे data है बिलकुल इस तरीके से प्रशन आपके बनते हैं इसलिए हम इसको यहाँ पर discuss कर रहे हैं अभी जो tie है वो जब होगा जब सारी चीजे complete हो जाएंगी तो फिर पता चलेगा कि किस छेत्र में सबसे ज़ादा काम किया गया भारत और ओमान के बीच में अब चलते हैं हम अपने अगले टॉपिक की तरफ अगला टॉपिक जो है ये जीएस पेपर 1 में जो जो जोग्रॉफी वाला एरिया है वहाँ पर आपको रिलेट करना है ठीक है तो जोग्रॉफी में बात जब की जाती है तो कही न कही पर बात की जाती है कि पृत्वी की उत्पत्ती कैसी हुई और हमेशा समय समय पर इस तरीके की रिसर्च इस तरीके की खोज होती रहती है क्योंकि सभी को मालूम है कि अर्थ के नीचे, जुजमीन के नीचे क्या है? अभी तक ये पता नहीं है. वहाँ पर पहुँचने के लिए सोर्सेज बहुत ज़ादा नहीं है. क्यूँ? क्यूँ कि यहाँ पर हीट इतनी ज़ादा है कि कोई व्यक्ति के लिए तो ये पॉसिबल है ही नहीं कि वो जा करके व जो कुछ बहुत अर्बो लाखो अर्बो साल पुराने होते हैं, तो उनको रिसर्च करके लैब में और फिर ये अंदाज़ा लगा लिया जाता है, कि हाँ अर्थ की पहले कंडिशन ऐसी रही होगी, तो उसी से रिलेटेड एक निउस आई हुई है, तो अभी क्या हुआ है, डिसकवरी हुई है, किसके द्वारा MIT जो है, मैसाचुचेट जो इंस्टिटूट बोला जाता है, इस उनिवर्सिटी और Oxford उनिवर्सिटी ने मिल करके क्या खिया है, एक इस तरीके का रॉक खोजा है, एक तरीके की चटान खोजी है, जिससे पता चलता है, कि कहीं न कहीं जब प्रित्वी की उत्पत्ती हुई, उसमें 3.5 मिलियन वर्स पहले क्या होता था, मैगनेटिक फिल्ड प्रित्वी के चारो और काम करता था, अब इसमें लगभग रिसर्च होगी, उसके बाद पता चलेगा, तो देखिए, रॉक आर अबाउट 3.7 बिलियन इयर्स ओल्ड एंड रिटेन सिगनेटिर्स ओफ मैगनेटिक फिल्ड विट अस्ट्रेंथ ओफ अट लीस्ट 15 माइक्रो टेचला, तो क्या हो रहा है, 3.7 बिलियन इयर्स पुराना ये रॉक है, और इससे पता चलता है कि पहले जो थी अर्थ के अराउंड में, इस तरह की मैगनेटिक फिल्ड काम करती थी, तो आपको पता होना चाहिए कि ये किसके द्वारा खोजा क्या है, तो MIT और Oxford ये दो उनिवर्सिटीज ने मिल करके खोजा है, और कितने पुरानी है ये, 3.7 billion years पुरानी ये रॉक है, अभी इस पे फिर से रिसर्च वगेरा चलती रहेगी, उसमें बहुत सारी चीजे निकल के आएगी, ये एक कोशन बन सकता है कि ये कहां पर मिला है, तो जो South Western Greenland area है, जो Greenland आपको मालूम है कि यहां पर Greenland ही है, जहां से आपको Standard Time जो है पूरे World का वो Decide किया जाता है, तो Greenland के पास में जो South West जो है, South West जो Greenland है, निचला हिस्सा यहां का, वहाँ पर इस तरीके के रॉक की खोज की गई है, जिससे पता चला है कि Earth के Surroundings में पहले जो है, लगभग 3.5 billion years पहले क्या होता था, इस तरीके की Magnetic Field काम करती थी, तो यह एक छोटी News है, 2-3 point इसमें important है, तो हमने इसको देख लिया, MIT और Oxford ने खोजा है, कहाँ पर खोजा है, तो Greenland वाले एरिया में इसको खोजा गया है, ठीक है, अब चलते हैं हमारे Editorial की तरफ, Editorial किसके बारे में है, Will New Insurance Rules Help Senior Citizens, तो यह नया Insurance Rule आया है, इस Rule का नाम क्या है, तो Insurance Regulatory and Development Authority of India Insurance Products Regulations 2024, तो यह नया Rule आया है, किसके द्वारा आया है, तो ADI के द्वारा आया है, तो IRDAI, जो Insurance Regulatory Department Authority of India है, Development Authority of India है, वो क्या करता है, इस तरीके के टाइम टाइम पे, इन्शोरेंस से रिलेटेड रूल्स वगेरा ले करके आता है, और वो हमेशा इसमें Cross Taking करता है, कि क्या Citizens की Demand है, और किस तरीके से उनको और ज़्यादा Benefits दिया जा सकता है, तो इस Editorial में बहुत ज़्यादा खास चीज़ें नहीं बोले गई, यहाँ, एक दो चीज़ें मेंशन की गई है, जैसे कि क्या बात की गई है, अभी बात की गई है, कि आयूश जो है, आयूश में क्या क्या आता है, आयूश में क्या क्या आता है, आयूश योग, नेचुरोपैथी आता है, युनानी, सिध्धा और होमियोपैथी, तो आयूश सिस्टम को भी क्या करना चाहिए, insurance policy में सामिल करना चाहिए इसका फाइदा क्या होगा कि अभी तो सिर्फ allopathic जो भी इलाज होता है उसमें insurance काम करता है insurance का फाइदा मिलता है लेकिन अगर आयुष को भी सामिल कर दिया जाएगा तो जितने भी तरीके के treatments होते हैं चाहे वो होमियोपैथी हो चाहे वो आयुर्वेध हो हर तरीके के treatment के लिए जो है insurance cover insurance coverage मिल सकता है तो ये एक demand है जिसको इसमें शामिल करने की बात की गई है अभी इस editorial में बहुत जादा important चीज़े नहीं है वही घुमाफिरा के चीज़े बताई गई है कि क्या benefits होते हैं अगर senior citizen को insurance मिलता है देखे डेफिनेटली आपने देखा ही होगा आप देख भी रहे हैं कि अभी जो समाज जो है वो बहुत जादा क्या हो रहा है nuclear समाज हो रहा है nuclear समाज कहने का मतलब है कि हम दो हमारे दो वाला concept चलता है और generally ये cases बहुत जादा देखे गए है अभी recently मैंने कहीं पर देखा था कि कोई army officer है उनकी बेटी और फिर भी उनके पिता वो विद्धाश्रम में रह रहे हैं तो इस तरीके के conditions हमेशा बनती रहती है senior citizens को जब एक age हो जाती है उसके बाद में परिवार जो है वो बोज समझने लगता है और फिर वो विद्धाश्रम जाने के लिए मजबूर हो जाते हैं लेकिन इस तरीके की जब insurance policies होती है तो किसी तरीके का burden उन व्यक्तियों के उपर उन senior citizens के उपर नहीं पड़ता अगर उनको health related कोई फायदा चाहिए या कभी after 60s क्या होता है बहुत सारे measures बीमारिया होने लग जाती है अभी तो after 30 तो 40 में ही बहुत सारे measures जो आपके complications health related होने लग गए है लेकिन ये जो policy होती है insurance वगेरा उसके थूँ क्या होता है कि senior citizens होते हैं 60 साल के बाद में जब वो काम करने के लिए capable नहीं है तो क्या होता है insurance policy वगेरा होती है तो अगर उनको health related या कोई भी समस्या होती है कोई accident वगेरा हो जाता है तो वहाँ पर उनको insurance के थूँ थोड़ा फायदा मिल जाता है तो इलाज के लिए उनको इधर उधर भटकना नहीं पड़ता है अगर पहले से insurance होता है फिलहाल यह जो पूरा editorial है वो बात करा है नए rules के बारे में तो हमारे लिए question कहां से बनेगा नए नियम क्या किये गए है क्या सामिल किया गया है उसको हम देखेंगे यहां पर तो हमारे लिए important यह है और यहां से हमारे लिए question बनेगा सबसे पहले हम देख लेते हैं कि नए नियम को शामिल क्या किया गया है लेकिन उसके पहले देख लेते हैं कि जो IRDAI है वो क्या है तो IRDAI जो है वो बीमा नियमक और विकास प्राधिकरण इसका हिंदी version है और यह क्या करता है जीवन बीमा कम्पनियों के द्वारा मध्यस्तों को भुकतान किये जाने का काम करता है मतलब कि कई सारी कम्पनिया होते हैं जैसे LIC है वो क्या करती है वो भी आपको इसको regulate करने का काम यह IRDAI करती है तो एक तरीके से insurance related जो भी मामले हैं जो भी issues है जो भी concern है उसको IRDAI देखने का काम करती है अभी जो इनका नया नियम आया है 2024 का उसमें क्या चीज़े शामिल की गई है उसमें नय नियम में कुछ important चीज़े शामिल की गई है जैसे कि बीमा कर का उदेश बहतर मूल निलहारन के माध्यम से policy धारगों को लाभ पहुचाना है अभी कुछ चीज़े change की गई है एक तो time limit में changes किये गए है 65 year वाला ठीक है साथ के साथ में कुछ और भी benefits इसमें सामिल किये गए है जिससे क्या हो senior citizens को किसी भी तरीके की परिशानी का सामना करना पड़े ठीक है तो यह है policy में कोई गलती ना हो किसी भी तरीके से जब कई बारी होता है कि कई कमपनिया ऐसी होती है जो fraud करती है insurance related आपने insurance ले लिया है दो चार साल के बाद उसको भुनाना है बीच में कहीं कोई condition ऐसी आ जाती है तो क्या होता है जब आप जाते है insurance का पैसा लेने फिर वो company जो होती है वो क्या करती है तरह तरह के बहाने बना देती है कि नहीं नहीं अभी तो आपका tenure पूरा नहीं हुआ आपने इतने पैसे ही जमा किये थे अभी तो आपको इतना और करना है तो हम आपको पैसा नहीं दे पाएंगे इस तरीके के fraud होते है तो कि क्या हो senior citizen को किसी परिशानी का सामना न करना पड़े ठीक अभी हमने ये सारी चीज़े देखी उसके बाद हम देख लेते हैं कि जो IRDAI है वो क्या है क्योंकि हमेशा मैंने बात की है जबी भी कोई भी चीज इस तरीके की पढ़ाती हूँ तो हमेशा बोलती हूँ कि exam में इस तरीके के organization से question आते हैं तो देख लेते हैं IRDAI के बारे में क्या है इसमें एक 10 सदस्य निकाय है ये सबसे पहली बात तो ये ठीक है और इसमें क्या होता है एक अध्यक्ष होता है पांच पूर्ण कालिक सदस्य होते हैं चार अंश कालिक सदस्य होते हैं पांच पूर्ण अब इसका मुख्याले कहा है तो मुख्याले इसका है तिलंगना के हैदरबाद में है और ये कहाँ पहले हुआ करता था तो दो हजार एक से पहले ये नियुदेली में इसका हैड़क्वाटर हुआ करता था तो आपको जो भी organizations है जो भी news है आपको उसमें exam oriented चीज़े पढ़ाई करनी होती है तो आपको जो चीज़े exam में पूछी जाएं उसको देखना होता है फाल्तु की इधर उधर की news हमारे लिए काम की नहीं होती हाँ अब ये एक नया editorial आया है इसमें क्या बात की गई है how do extreme climate events impact Asia तो ये जो पूरा जो editorial है इसमें बहुत जादा ही data दिया गया है data in the sense की 0.58 है 0.6 है इस तरीके से particularly बहुत सारे आंकडे दिये गए है और इतना सब कुछ याद करना impossible ही है next to impossible बात है और सारी चीज़ें आपको याद रहेंगी भी नहीं तो हम इसमें देखेंगे Asia के बारे में क्या बात की गई है बहुत जादा important नहीं है लेकिन फिर भी कहीं न कहीं से 2-4 अगर fact भी हमारे लिए काम के निकल आए तो वो हमारे लिए बहुत होगा तो यह जो पूरा topic है यह आपके GS paper 3 में जो environment वाला reason है environment वाला जो area है उससे relate करता है अब बात की जा रही है particularly एशिया में climate change इतना जादा क्यों हो रहा है एशिया में जित्ते भी countries है mostly वो क्या है tropical area में आते हैं और उस्ट नकटी बंदी शेत्रे में आने की वज़े से यहाँ पे गर्मी बहुत जादा होती है और यहाँ पे climate change से related चीज़े भी बहुत जादा होती है ठीक है और एशिया में इंडिया भी शामिल है तो इसलिए हम इसको देख रहे हैं इस topic को देख रहे हैं तो इसमें बात की गई है कि 1960 के बाद से अगर अभी तक देखा जाए तो day by day क्या हो रहा है temperature rise हो रहा है और हमने IMD वगेरा की data भी पड़ी है कि 2023 जो था वो सबसे warmest था ठीक है ना मतलब कि सबसे ज़ादा गर्म साल था 2023 का और यहीं पर रुकेगा नहीं 2024 इससे भी ज़ादा गर्म होगा इन्हें की 1960 के बाद से अगर temperature वाइस देखा दा है तो साल दर साल temperature बढ़ रहा है और यह Asia reason में भी बढ़ रहा है ठीक है यह जो पूरा data है वो Asia reason के बारे में ही बात कर रहा है अब इसमें बात की गई है what toll did heat exact on Asia तो इसमें बात की गई है कि लगभग 2000 लोग जो है वो हर साल क्या हो रहे है इसकी वज़े से मर रहे है 80% लोग जो है वो क्या हो रहे है इसके शिकार हो रहे है climate change का शिकार हो रहे है तो देखिए इस तरीके के आकड़े हैं बहुत जादा आप याद नहीं कर पाएंगे कि 2000 लोग मर रहे हैं या फिर 10,000 लोग मर रहे हैं लेकिन एक overview जब आपको answer रिखला होता है तो अगर एक overview दिमाग में fit होता है तो लगभग करके आप वो आकड़ा यूज कर देते हैं तो आपका जो answer है more authentic हो जाता है तो ये बात की गई है कि आकड़ो के मादियम से कि हर साल लगभग क्या हो रहा है अभी फिलहाल एक data आया है कि April and June में last year April and June में क्या हुआ था सिर्फ 2-3 महीनों के अंदर-अंदर 110 लोगों की death हो गई थी इस climate change की वज़े से इस heat की वज़े से अगली बात की गई है कि how did floods and storms affect Asia तो मालूम है सभी को की जो Asia वाला reason है वो जिस शेत्र में आता है वहाँ पर क्या है अगर आप इंडिया की बात करिए तो इस साइड में आपका अरब सागर है इस साइड में आपको क्या मिलेगा इंडियन ओशन मिलेगा और फिर Bay of Bengal वाला reason तो Bay of Bengal और इधर Arabian Sea यहाँ पर क्या होता है समंदर है साइकलोन है वहाँ पर साइकलोन जादा formation होता है और साइकलोन जो है हिट करता है जब बांगलादेश, इंडिया, इन सारी कंट्रीज को तो सबसे जादा effect एशिया को मिलता है तो इसलिए बात की गई कि how did flood and storms affect एशिया तो इसमें बात की गई है जो ट्रॉपिकल साइकलोन होते है क्योंकि इंडिया के साथ भी सीमा साजा होती है उनकी यहाँ वाला reason जो है यहाँ पर आपको देखना को मिलेगा बांगलादेश है और यहाँ पर आपको मिलेगा म्यामार तो म्यामार और बांगलादेश में अगर कोई cyclone हिट कर रहा है तो उसका effect इंडिया में भी पड़ता है तो पूरे एशिया में क्या है cyclone, tropical cyclones की वज़े से बहुत ज़्यादा effect हो रहा है अगली यहाँ पर बात की गई कि how well can Asia spot a coming disaster तो Asia इस disaster से कैसे treat कर सकता है, कैसे निकल सकता है तो इसमें बात की गई है एक early warning system की early warning system कहने का मतलब है कि cyclone आ रहा है, तुफान आ रहा है, बारिश कितने ज़्यादा हो रही इसके बारे में पहले से ही क्या हो जाए, खबर हो जाए लोगों को अभी तो जो IMD है वो तरह तरीके के app वगेरा जारी करती है समुद्र सेतु जैसे app वगेरा है जिसके माधिम से क्या होता है, जब मच्छली पकड़ने के लिए समंदर में जाते होते है वहाँ पर अगर कोई cyclone आने वाला होता है, कोई tied आने वाला होता है तो फिर पहले ही वो IMD है inform कर देती है वहाँ के मच्छवारों को कि कोवो पानी में ना जाएं, समंदर में ना जाएं, क्योंकि वहाँ पर cyclone हिट करने वाला है तो इस तरीके का early warning system को बना करके ही, उसको और ज़्यादा effective करके ही क्या किया जा सकता है, इस तरीके के disaster से निपटा जा सकता है साथ के साथ में इंडिया के respect में बात की गई है कि इंडिया क्या है ऐसा नहीं है कि इंडिया prepared नहीं है, इंडिया's early preparedness when dealing with cyclones is commendable इंडिया ने अभी तक जितना काम किया है, अगर हमारी आबादी को देख लिया जाए और हमारे challenges को देख लिया जाए इंडिया का जो पूरा reason है वो तीन तरब से पानी से गिरा हुआ है ये पूरा reason तीन तरब से पानी से गिरा हुआ है लेकिन फिर भी इंडिया ने जितना अच्छा काम किया है आप देख रहे हैं अभी की cyclone वगेरा hit करता है तो पहले ही हमें प यहां से आपको दो तीन पॉइंट मिले होंगे जो कि आपको exam में quote करने की काम आएंगे अब हमारी अगली news है GS paper 3 में health sector से health sector में health वाले sector में medicine से related यह पूरा topic है अभी क्या हुआ है पहले तो हम highlight देख लेते हैं कि chemist group resist centers move to sell drug without license तो अभी क्या बात की गई है कि एक OTC drug होता है OTC मैंने पहले ही बताया कि over the counter OTC का full form क्या है over the counter over the counter क्यों बोला जाता है इसको क्योंकि इसको direct जा करके counter से ले लेला होता है बेना किसी डॉक्टर के prescription के तो बीना डॉक्टर के prescription के यह OTC दवाईयां जो हैं आप डॉक्टर के पास न जाते हुए भी medical से जाकर के ले लेते हैं जिस तरीके से पैरसे टमॉल होता है एस्पिरीन होता है जब आपको बुखार वगेरा होता है सरदर्द होता है तो आप रेंडम ली जाते हैं medical स्टोर पे और वहां से जाकर के आप दवाईया ले लेते हैं तो इस तरीके की OTC दवाईयों के लिए अभी government ने एक rule लाया है जिसमें बोला गया है कि बिना license के भी इसको बेचा जा सकता है अब ये जो है जो अलग-अलग जो organizations है जो health के sector में काम कर रही है उनके लिए concern बन गई है क्यों concern बन गई है क्योंकि इस तरीके से अगर बिना licensing के इनको provide कराने की बात की जाएगी तो क्या होगा नकली दमाईया भी लोग बे बैठ जाएगा और फिर वो कैसी भी दमाईया दे देगा तो इसके बहुत ज़्यदा negative effect हो सकते है तो all India organizations of chemist and drug है इसका full form क्या है इसका short form है AIO all India organizations of chemist and drug तो ये जो है एक तरीके का association है जो क्या काम करता है जितने भी chemist है उनका एक group है जिनके बारे में ये देखता है तो य ये जो AIODCD है इनने अभी अपना concern raise किया है और government से बोला है कि आपको इस पर ध्यान देना चाहिए ये बिल्कुल भी सही policy नहीं है कि OTC दवाईयों को आप इस तरीके से बिना किसी licensing के बेचने के लिए permit कर रहे हैं इसमें बहुत सारी चीज़े बताई गई है कि इसके negative effect क्य होंगे मैंने पहले ही बताया है कि drug abuse हो सकता है जान जाने का risk हो सकता है क्यों भी ऐसा व्यक्ति जो पढ़ा लिखा भी नहीं है दुकान खोल के बैठ जाएगा और इस तरीके से सरदर्द की बुखार की दवाएं बेचने लगेगा फिर पता ही नहीं कि वो किस तरीके से हाम करेंगी लोगों को तो इस तरीके से यहां पर concern rage किया गया है और यहां से आप अपने लिए important चीज़े जो exam में आपको बन सकती है इस तरीके से government की कोई policy है जिसको criticize करना है तो कैसे criticize करना है उसके क्या side effects हो सकते है उसके बारे में लिखेंगे और साथ के साथ में जब आपक यह जो बात होती है sentence होती है उसको quote करके आप अपने answer को और भी ज्यादा effective बना सकते हैं ठीके ना तो यह पूरी news थी अब चलते हैं यह चोटी से news है पहले भी हम बहुत बार discuss कर चुके हैं इसको लगभग 2-3 दिन तक हमने इसको discuss किया था last month क्योंकि अलग-अलग state जो थे पूरा topic link करता है तो केंद्र राज संबंधों में जब बात आती है तो सहकारी संगवाद की बात आती है साथ के साथ में सकती के प्रिथक करन की बात आती है और वहीं पर यह सारे topics आते हैं अभी फिलहाल news किसलिए आई है news इसलिए आई है कि जो flood आया हुआ था केरल करनाट ही provide किया states को इस वज़े से states जो है वो court में गई कि हमें fund पूरा नहीं मिल रहा है और हमारे लिए यह जो fund मिला है government के government के द्वारा central government से वो enough नहीं है because हमारा जो flood आता है या कोई disaster होता है इसकी वज़े से हर साल हमारा infrastructure बहुत जादा ही क्या होता है खराब होता है धानी होती हमें और फिर उसको rehabilitate करने के लिए लोगों को वापस से मुखे जिंदगी में वापस सिलाने के लिए main stream में वापस सिलाने के लिए बहुत resources बहुत पैसा लगता है तो यह जो मामला जब court में गया था उसके उपर court ने अपनी सुनवाई की थी और फिर बोला था कि government को पैसे वगरा देने चाहिए और अभी government ने election को ध्यान में रखते हुए कह लिजे या जैसे भी कुछ fund raise किया है तो उससे related news आई हुई है अब इसमें जो पूरी बात की गई है वो दो चीजों की बारे में बात की गई है एक तो है NDRF और दूसरा है SDRF तो यह जो है क्या है इसका full flood आए कोई भी तुफान आजाए cyclone hit करे तो वहाँ पर उसको ठीक करने के लिए इस तरीके के fund पहले से बने होते हैं और उसका use करके वहाँ पर क्या किया जाता है फिर से ocean रचनात्मक विकास किया जाता है तो पूरा article पूरे जो news है वो SDRF NDRF के आई रिदिगर्द घुम इसलिए हम उसको यहाँ पर discuss कर लेंगे तो सबसे पहले देखते हैं कि राष्टी आपदा प्रतिक्रिया कोश है क्या तो यह क्या होता है इसके नाम में ही mention है कि जब भी भी कोई आपदा आती है कोई disaster आता है तो उसको ठीक करने के लिए क्या होता है central government क्या करती है एक तरी hazard किया जाता है जिसको क्या बोलते हैं राहत खोस या फिर relief fund बोलते हैं अगर यह center के दोरा बनाया जाता है तो उसको किया देते है नेशनल डिजास्टर रिलिफ CF बोला जाता था जिसको अब क्या बोला जाता है NDRF यानिकी Relief Fund बोला जाता है अब जो पुरा ये जो Fund है वो किस Act के तहट काम करता है तो 2005 का Act है अधिनियम है DMA यानिकी Disaster Management Act तो 2005 का जो Disaster Management Act है उसके थुरू क्या होता है ये Fund raise किया जाता है और वहाँ पर चीज़े mention होती है कि जब इस तरह के की आपता आएगी तो कितने percentage shares जो है वो state को दिये जाएंगे ठीक है न तो ये पूरी news होई अब इसमें ये चीज़े पूछी जा सकती है कि DMA की धारा कौन सी है तो धारा 46 जो है वो NDRF को परिभाशित करती है तो जो National Disaster Fund है उसकी परिभाशा लिखी हुई है कहाँ पर लिखी हुई है Section 46 में Section 46 किसका तो DMA Act 2005 का Section 46 Act जो है वो बात करता है किसके बारे में NDRF के definition के बारे में तो जो news थी उसको हमने यहाँ पर discuss किया अब यहाँ पर मैंने पहले ही बता दिया है कि government जो है वो इक तरीके का खाता या fund raise करती है इसको सारवजनी खाता बोल दिया जाता है ब्याज रहीत होता है इस पर कोई भी ब्याज नहीं होता ब्याज रहीत आरक्षित निधी होती है जब जिस state को जरूरत होती है उनको वो दे दिया जाता है without any interest ऐसा नहीं है कि आज किसी state ने लिया तो फिर उसको interest पे करना पड़ेगा बिल्कुल भी नहीं अपनी disaster को क्या करने के लिए रोकने के लिए इस तरीके के fund का use किया जाता है audit कौन करता है तो नियंतरक और महालेखा परिक्षा कियाने की CAG जो है वो समय समय पर इसकी auditing करता है auditing का मतलब क्या होता है कि जब भी कोई fund कोई state जो है वो use करती है तो उसने उस fund को सही तरीके से use किया की नहीं किया सही जगा पे जिस काम के लिए लिया था उसको वहाँ पर use किया या नहीं किया इसके लिए क्या होता है CAG टाइम टाइम पर auditing करती है तो ये इसमें भी auditing का provision लिया गया है ठीक है तो ये जो पूरी news थी अब ये पूरा under किसके आता है तो वित्त मंत्रा लेके under ये सारी चीज़े आती है तो ये जो कूछ important चीज़े थी इसी तरीके के question आपसे बनते है इसलिए हमने यहाँ पर इसको discuss किया I hope आपको सारी चीज़े समझ में आई होंगी अब ये एक picture है picture देखने के लिए बहुत important है क्यों? क्योंकि ये बात कर रही है अभी जो heat wave वाली condition है हमने बताया था कि IMD ने इस बारी बोला है heat wave like condition है और जो April था इस समय में या May का जो समय आने वाला है उसमें ये condition बहुत जादा होने वाली election का भी time है इसी बीच में ये एक picture है राजिस्थान के बारमेर district की यहाँ पर क्या हो रहा है पानी की कमी तो ऐसे भी वहाँ पर है और वहाँ पर सभी को मालूम है कि बहुत दूर दूर जाना पड़ता है महिलाओं को तो यही एक picture में बता रहा है कि महिलाओं को इतनी गर्मी में भी अपने घर से इतना कोसो दूर आ करके यहाँ पर पानी भरनी पड़ रही है और climate का इतना ज़्यादा negative effect पड़ रहा है अब यह जो news है जो हमने कल डिसकस करने की बात की थी यह west management से related है GS paper 3 में आप इसको environment वाले section से link कर सकते हैं environment में क्या होता है west management के बारे में बात की जाती है तो जब west management की बात की जाती है तो सबसे बड़ा waste हमारे घरों से निकल के आता है घरेलू कचड़ा सबसे जादा waste का कारण बनता है तो यह एक concept है कहां का concept है यह keral का concept है keral में एक तरीके का group चलता है group का नाम क्या है हर्खा कर्मा सेना तो यह हर्खा कर्मा सेना जो है इसको short form में कहते है HKS तो यह keral में एक तरीके का group है जो क्या करता है हर्खा कर्मा शेना यह क्या काम करती है घर घर जाकर के डोड टूड जाकर के जो waste material है उसको collect करती है कैसे collect करती है गिला कचड़ा अलग सूखा कचड़ा अलग इस तरीके से तो यह हर्खा कर्मा सेना जो है कहा की है केरल की है यह waste को collect करती है और उसके बाद उसको ले जा करके और अपने plants में इसको क्या करती है processing करके उससे कुछ useful चीज़े बनाती है तो यह जो पूरी news है वो केरला के बारे में बात करती है अब इसमें बहुत सारे data दिये गए है कि इसमें लगबग 12,000 लोग काम करते हैं बहुत सारे अलग-अलग sectors के लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं और एक अच्छा यह example set कर रहे हैं इसमें जो है केरला government में बहुत जादा help करती है इन लोगों की और waste को manage करने के लिए यह initiative लिया जा रहा है तो यहाँ पर यह चीज़े important थी बहुत जादा important इसमें कुछ भी नहीं था awareness वगेरा फैलाने की बात की गई है door to door जार करके यह हर्खा करम सेना क्या करती है waste को collect करती है साथ के साथ लोगों में awareness भी फैलाने का काम करती है कि उनको गीला, कचड़ा, सूखा, कचड़ा अलग-अलग रखना चाहिए और किस तरीके से उसको use करना चाहिए अगर कोई चीज reuse करने लायक है तो उसको reuse करना चाहिए तो ये कल की news थी जिसको हमने आज सहाँ पर discuss किया तो ये थी आज की news I hope आपको आज का शर्षन अच्छा लगा होगा जो भी important topics थे उसको हमने in detail चर्चा की कल फीर मिलेंगे नव topics के साथ तब तक के लिए thank you